गुड मॉर्निंग, नमस्कार। prakhar gs के इस वीडियो सेशन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग perfection ias पटना द्वारा चलाया जा रहा नौ प्रयास test serirs जो उनहत्तरवीं bpsc पीटी के लिए जो चलाया जा रहा है उसके पहले टेस्ट का डिस्कशन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। पहला क्वेश्चन है, पुर्तगालियों से संबंधित कथनों पर विचार करें। बेहद मुनाफा देने वाले पूर्वी व्यापार पर लगभग एक सदी तक पुर्तगालियों का एकाधिकार रहा। इन्होंने कोचिंग, गोवा, दमन में फैक्ट्री खोली। सही है, एक नंबर भी सही है। इन्होंने आरंभ से ही व्यापार के साथ शक्ति का भी प्रयोग किया, ये ऑप्शन भी सही है। अल्बुकर्क ने गोवा पर 1508 में अधिकार कर लिया, ये ऑप्शन गलत है क्योंकि अल्बुकर्क ने गोवा पर 1508 में नहीं 1510 में अधिकार किया था, इसलिए हमारा ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांदार शाह के शासनकाल में प्रशासन वस्तुतः अत्यंत योग्य और कर्मठ वजीर जुल्फिकार खां के हाथों में था। इसने साम्राज्य को बचाने के लिए अनेक उपाय किए जिनमें शामिल नहीं था, यानी कि इन ऑप्शनों में कौन सा शामिल नहीं था, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जय सिंह को जयपुर का सूबेदार बनाया। ये ऑप्शन गलत है क्योंकि जय सिंह को जयपुर का सूबेदार नहीं बनाया था बल्कि मालवा का सूबेदार बनाया था। बाकी सभी ऑप्शन सही है। जजिया कर को समाप्त किया था, आमेर के जय सिंह को मिर्जा सवाई की उपाधि दी थी और मारवाड़ के अजीत सिंह को महाराजा की पदवी दी गई, वह गुजरात का सूबेदार भी नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये किसने कहा था कि यह फल एक दिन हमारे ही मुंह में आकर गिरेगा? यह कथन लॉर्ड डलहौजी द्वारा कहा गया था अवध के लिए, क्योंकि अवध पर व्यापगत का सिद्धांत लागू नहीं हो सकता था, क्योंकि वाजिद अली शाह जो अवध के नवाब थे उनका वारिस था, इसलिए व्यापगत का सिद्धांत अवध पर लागू नहीं हो सकता था। तो अतः अवध के बारे में लॉर्ड डलहौजी ने कहा था कि अंततः यह अवध नामक फल एक दिन उन्हीं के यानी कि अंग्रेजों के मुंह में आकर गिरेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से संबंधित कौन था, कौन सा कथन असत्य है? पहला ऑप्शन, विद्रोह का आरंभ 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से 36 मील दूर दिल्ली से हुआ था। ये ऑप्शन गलत है। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह 10 मई अठारह सौ सत्तावन को तो शुरू हुआ था, सही है, लेकिन मेरठ से 36 मील दूर दिल्ली से शुरू नहीं हुआ था बल्कि मेरठ से ही शुरू हुआ था, इसलिए हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैदराबाद हैदराबाद राज्य की स्थापना किसने की थी? हैदराबाद राज्य की स्थापना की थी निजामुल मुल्क ने। हैदराबाद राज्य की स्थापना की थी निजामुल मुल्क ने। 1707 से अठारह की क्रांति का समय उत्तर मुगल काल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल के नवाबों में किसने अपने साम्राज्य में उड़ीसा का एक बड़ा हिस्सा मराठों को दे दिया था? सही उत्तर हो जाएगा option number A, Alivardi Khan ने। अलीवर्दी खां को मराठों के हमलों से हमेशा तंग होना पड़ता था। अंततोगत्वा यानी कि अंत में उसने उड़ीसा का एक बड़ा हिस्सा मराठों को दे ही दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान से संबंधित कथनों पर विचार करें वह असत्य कथन का चयन करें। अंग्रेजों की अंग्रेजों के हाथों सत्रह में मारे जाने तक टीपू सुल्तान ने मैसूर पर शासन किया। यह ऑप्शन गलत है, अर्थात कि क्वेश्चन के हिसाब से हमारा यही ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अंग्रेजों के हाथों सत्रह में टीपू सुल्तान नहीं मारा गया था, बल्कि सत्रह सौ निन्यानवे में टीपू सुल्तान मारा गया था और सत्रह सौ निन्यानवे में मारे जाने तक वह मैसूर का शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में परमानेंट सेटलमेंट लागू होने का कारण क्या था? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भू राजस्व का निश्चित राजस्व निर्णय करना। परमानेंट सेटलमेंट लागू होने का मुख्य कारण था भू राजस्व का निश्चित राजस्व निर्णय करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल में हुए सन्यासी विद्रोह को सत्ताच्युत जमींदारों और धार्मिक नेताओं ने नेतृत्व प्रदान किया। इस विद्रोह का मुख्य कारण क्या था? पहला ऑप्शन है, तीर्थ स्थलों की यात्रा करने वाले तीर्थयात्रियों पर लगाया गया प्रतिबंध, सही है। दूसरा, 1770 में बंगाल में पड़ा भयंकर अकाल, ये भी सही है। जमींदारों से उनकी जमींदारी का छीना जाना, ये गलत है, इसलिए हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नौ का ए सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन किस अंग्रेज गवर्नर जनरल का है? आमतौर पर यूरोप के किसी भी देश के लोगों के मुकाबले भारत के लोग पढ़ने लिखने और अंक गणित में अधिक प्रतिभाशाली थे। यह कथन है वारेन हेस्टिंग्स का। वारेन हेस्टिंग्स जिसने 1813 में भारतीय शिक्षा पद्धति की दशा और दिशा के बारे में कमेंट किया था और यह उपरोक्त कथन दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लगभग एक शताब्दी तक पुर्तगाली दक्षिण भारत में छाए रहे, खुले समुद्र पर उनका राज चलता था। इसका सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या था? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पूरा दक्षिण भारत मुगल साम्राज्य से बाहर था, इसलिए उन्हें मुगलों की ताकत का सामना ही नहीं करना पड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डच ईस्ट इंडिया कंपनी से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डचों ने पटना में अपने कारखाने अठारह सोलह सौ तैंतीस में स्थापित किए थे, जो कि गलत है। डचों ने पटना में अपना कारखाना 1632 में स्थापित किए थे, इसलिए सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष सोलह सौ सतासी में ईस्ट इंडिया कंपनी के डायरेक्टरों ने कहाँ के गवर्नर को सलाह दी कि वह एक ऐसी नागरिक और सैनिक शक्ति स्थापित करे और राजस्व का सुरक्षित और इतना बड़ा स्रोत बनाए कि भारत में एक बड़े मजबूत और हमेशा हमेशा के लिए सुरक्षित ब्रिटिश राज्य की नींव डाली जा सके। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मद्रास में। ये मद्रास में कहा था और उस समय जो वहाँ का गवर्नर था मद्रास का, उसका नाम था एलीहू, एलीहू एल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान कलकत्ता की नींव सोलह सौ अंठानवे में पड़ी, जिसमें उस समय कौन सा क्षेत्र शामिल नहीं था? अर्थात उस कलकत्ता में कौन सा क्षेत्र शामिल नहीं था? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चौबीस परगना। आज का जो चौबीस परगना जिला है वो उस समय कलकत्ता में शामिल नहीं था। कलकत्ता के जो संस्थापक थे उनका नाम है जॉब चार्नॉक। जॉब चार्नॉक, इन्हें कलकत्ता का संस्थापक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? तो सही उत्तर हो जाएगा option number D. Option number D असत्य है, क्योंकि सोलह सोलह सौ के चार्टर में केप ऑफ गुड होप के पूर्व में व्यापार करने का एक अधिकार कंपनी को दस वर्षों के लिए दिया गया। ये गलत है, क्योंकि दस वर्षों के लिए नहीं दिया गया था, ये पंद्रह वर्षों के लिए दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने भारत में जिस राज्य को सबसे पहले अपने अधीन किया वह बंगाल था। इसके अनेक कारण थे। आर्थिक कारणों में कौन सा कारण महत्वपूर्ण नहीं था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, मुगल सम्राट पूरी तरह से अंग्रेजों को संरक्षण देता था। ये गलत है, क्योंकि मुगल सम्राट अंग्रेजों को संरक्षण नहीं देता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने पलासी युद्ध के बारे में टिप्पणी की कि भारत के लिए शाश्वत दुख की काली रात का आरंभ हुआ है? सही उत्तर option number A, Naveen Chandra Sen. Naveen Chandra Sen ने यह टिप्पणी की थी। नवीन चंद्र सेन बंगला कवि और लेखक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपनी के अधिकारियों का अब एक ही उद्देश्य था, जितना लूट सको लूटो। मीर जाफर सोने की एक ऐसी थैली है जिसमें जब भी चाहे हाथ डाल लो। उपयुक्त कथन संबंधित है और ये सही उत्तर हो जाएगा कर्नल मालसन। कर्नल मालसन द्वारा यह कथन कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने राजनीतिक उद्देश्यों को हड़पने के लिए वेलेजली ने किस उपाय का सहारा नहीं लिया? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, व्यापगत नीति। व्यापगत नीति का सहारा वेलेजली ने नहीं लिया था, क्योंकि व्यापगत का सिद्धांत डलहौजी का था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने गर्वपूर्वक घोषणा की कि काफिरों का दयनीय दास बनकर और उनके पेंशन प्राप्त राजाओं और नवाबों की सूची में शामिल होकर जीने से अच्छा है एक योद्धा की तरह मर जाना? इसका सही उत्तर हो जाएगा Option number D, Tipu Sultan. यह टीपू सुल्तान ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन किसका है? हमें सिंध पर कब्जा करने का कोई हक नहीं है, फिर भी हम ऐसा करेंगे और यह बदमाशी का एक बहुत ही लाभदायक, उपयोगी और मानवीय उदाहरण होगा। यह यह कहा था, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि यह जो कथन है यह चार्ल्स नेपियर का कथन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस एक्ट के तहत बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किया गया? सही उत्तर बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किया गया था सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारदौली सत्याग्रह के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन कथन सही है? पहला कथन है, इसकी पृष्ठभूमि में अनेक अनेक सामाजिक सुधार किए गए, सही है। आंदोलन के समय सामाजिक बहिष्कार का प्रयोग एक हथियार के रूप में किया गया था, यह भी सही है। महिलाओं ने बारदोली सत्याग्रह में हिस्सा लिया था, यह भी सही है, क्योंकि इसी सत्याग्रह में, बारदोली सत्याग्रह में बारदोली की महिलाओं ने सरदार पटेल को सरदार की उपाधि दी थी, इसलिए हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सभी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के अध्यक्ष ने टिप्पणी की कि हमारी प्रणाली बहुत कुछ स्पंज की तरह कार्य करती है, जो गंगा के तटों से सभी अच्छी चीज़ें सोख कर थेम्स नदी के तट पर निचोड़ देती है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा John Sullivan. John Sullivan Madras के बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के अध्यक्ष जॉन सुलिवन ने यह टिप्पणी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनी बेसेंट के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इन्होंने अपने को सदैव राष्ट्रीय आंदोलन से दूर रखा। ये ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि एनी बेसेंट ने हमेशा ही राष्ट्रीय आंदोलन से नज़दीकी बनाए रही, वे राष्ट्रीय आंदोलन की प्रमुख नेता थी और उन्नीस सौ सत्रह में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी। इन्होंने न्यू इंडिया व कॉमनवेल्थ से कॉमनवेल्थ नामक पत्रिकाएं शुरू की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम 20 वर्षों में प्रत्येक वर्ष के अंत में एक तीन दिवसीय अधिवेशन होता था, सही है। अधिवेशन के सभी प्रमुख वक्ता अंग्रेजी भाषा में भाषण देते थे, सही है, क्योंकि वे सभी बाहर से यानी कि विदेशों से पढ़ के आए हुए थे। अधिवेशन के अंत में राजनीतिक, प्रशासनिक व आर्थिक मुद्दे से जुड़े प्रस्ताव पारित किए जाते थे, ये भी सही अर्थ सभी कथन सही होगा, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइमन कमीशन का विरोध करने वाले नेताओं से संबंधित कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सही उत्तर हो जाएगा option number C, option number C Jawaharlal Nehru Allahabad, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू ने इलाहाबाद में साइमन कमीशन का विरोध नहीं किया था। बाकी खली कुजमा ने लखनऊ में विरोध किया था, टी प्रकाशन मद्रास में और लाला लाजपत राय पंजाब में। जवाहरलाल नेहरू लखनऊ में। जवाहरलाल नेहरू लखनऊ में साइमन कमीशन का विरोध किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में रैयतवाड़ी व्यवस्था को किसने अपनाया? सही उत्तर option number D, captain Read और मुनरो ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉर्नवालिस से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, इसने 1800 में नागरिक सेवा में आने वाले युवा लोगों के प्रशिक्षण के लिए कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज खोला था। ये फोर्ट विलियम कॉलेज जो था कॉर्नवालिस ने नहीं खोला था, बल्कि ये वेलेजली ने खोला था, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विनोदिनी दासी, विनोदिनी दासी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसने अपनी आत्मकथा अमार कथा के नाम से लिखी थी, सही है। इनकी आत्मकथा कई भागों में प्रकाशित हुई, सही है। इन्होंने बंगाल में एक थिएटर की स्थापना में सहयोग किया था, ये भी सही है। अतः सही उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। ये ऑप्शन गलत दिया हुआ है, ये तीनों कथन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने सत्रह सौ इक्यानवे में हिंदू कानून और दर्शन के अध्ययन के लिए बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की थी? सही उत्तर option number C, Jonathan Duncan ने बनारस में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी सत्रह सौ इक्यानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश सरकार द्वारा साइमन कमीशन की नियुक्ति की गई थी। ब्रिटिश सरकार द्वारा साइमन कमीशन की नियुक्ति की गई थी उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम की समीक्षा के लिए। उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम, इसे ही मांटेग्यू, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम भी कहा जाता है, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पुर्तगाली गवर्नर को गोवा में सती प्रथा को समाप्त करने के लिए जाना जाता है? सही उत्तर option number B, Alfonso de Albuquerque को। अल्फांसो डी अल्बुकर्क को गोवा में सती प्रथा समाप्त करने के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन किससे संबंधित है? कथन है, राजा राममोहन राय अपने समय में संपूर्ण मानव समाज में एकमात्र व्यक्ति थे जिन्होंने आधुनिक युग के महत्व को पूरी तरह समझा। वे जानते थे कि मानव सभ्यता का आदर्श अलग-अलग रहने में नहीं बल्कि चिंतन और क्रिया के सभी क्षेत्रों में व्यक्तियों तथा राष्ट्रों के आपसी भाईचारे में निहित है। सही उत्तर हो जाएगा option number A, Rabindranath Tagore का यह कथन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेनरी विवियन डिरोजियो के संबंधित असत्य कथन पर विचार करें। सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, इसकी मृत्यु 32 वर्ष की अवस्था में हैजा से हुई थी। ये 32 वर्ष नहीं बल्कि 22 वर्ष की अवस्था में हैजा से डेरोजियो की मृत्यु हो गई थी। बाकी ये तीन ऑप्शन सही हैं। डेरोजियो का जन्म 1809 में हुआ था। 1826 से 1831 तक हिंदू कॉलेज में इन्होंने पढ़ाया था। इसने महान फ्रांसीसी क्रांति से प्रेरणा ग्रहण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ इक्यावन में ज्योतिबा फूले और उनकी पत्नी ने कहाँ पर लड़कियों के लिए एक स्कूल खोला था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अठारह सौ इक्यानवे में, अठारह सौ इक्यावन में ज्योतिबा फूले और उनकी पत्नी ने पूना में स्त्रियों के लिए एक स्कूल खोला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झांसी की रानी से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? सही उत्तर हो जाएगा झांसी की रानी से रानी ह्यूम से लड़ते हुए 17 मई अठारह सौ अंठावन को वीरगति को प्राप्त हुई थी। ये 17 मई अठारह सौ अंठावन नहीं बल्कि 17 जून अठारह सौ अंठावन को झांसी की रानी को वीरगति प्राप्त हुई थी। अतः सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में किन सैनिकों को ख्याति प्राप्त हुई थी? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात उपरोक्त सभी। इन सभी ने अठारह सौ सत्तावन के क्रांति को दबाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा गलत नहीं है? गलत नहीं है अर्थात सही है। तो कैप्टन विलियम हॉकिंस 1609 में मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार में सूरत में एक अंग्रेजी व्यापारिक पोस्ट खोलने की अनुमति का अनुरोध करने के लिए आया था। सही है। सम्राट ने डच दबाव के कारण इसे अविस-, इसे अस्वीकार कर दिया था। ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है, बाद में 1612 में जहांगीर ने ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कारखाना बनाने की अनुमति दे दी थी। सही है, इसलिए हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1 और 3 सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अंग्रेज सरकार ने सेना के ढांचे में अनेक परिवर्तन किए। कौन सा निम्नलिखित कथन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सेना ने भारतीयों के मुकाबले यूरोपियों का भाग बढ़ा दिया। बंगाल की सेना में यह अनुपात एक अनुपात एक था। ये गलत है क्योंकि यह एक अनुपात दो था। निम्नलिखित में से असत्य कथन चुनिए। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शिक्षित भारतीयों के भाग लेने से इनकार करने पर अनेक अंग्रेज अधिकारियों ने इनकी प्रशंसा की थी। सही है। रूढ़िवादी वर्गों से सहयोग की नीति के अनुसार अंग्रेजों ने समाज सुधारकों की सहायता करने की पुरानी नीति छोड़ दी, क्योंकि उनका मत था कि सती प्रथा का उन्मूलन, विधवा पुनर्विवाह की आज्ञा आदि समाज सुधार के कथम कथन कदम अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख कारण थे। सही है। The rediscovery of India पुस्तक के लेखक जवाहरलाल नेहरू हैं। ये कथन गलत है क्योंकि जवाहरलाल नेहरू का जो पुस्तक है उसका नाम है the discovery of India. The rediscovery of India पुस्तक के लेखक का नाम है Meghnad Desai. Meghnad Desai, the rediscovery of India. Jawaharlal Nehru के पुस्तक का नाम है the discovery of India. Next question है, अठारह सौ सत्तानवे में तिलक को किस अपराध के कारण जेल की सजा, जेल की सजा हुई थी? सही उत्तर, अपने भाषणों तथा लेखों द्वारा सरकार के खिलाफ दुष्प्रचार करने के कारण अठारह सौ अठारह में तिलक को जेल की सजा हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश शासन में भारतीय मजदूरों की हालत का वर्णन जर्मनी के किस प्रसिद्ध आर्थिक इतिहासकार ने उन्नीस सौ अड़तीस में इन शब्दों में किया? आधा पेट खाकर रहने वाला, जानवरों की तरह प्रकाश, हवा और पानी से रहित घरों में रहने वाला भारतीय औद्योगिक मजदूर औद्योगिक पूंजीवाद की पूरी दुनिया में सबसे अधिक शोषित मजदूरों में से एक है। सही उत्तर हो जाएगा option number B, Jurgen Kuczynski. Jurgen Kuczynski. Next question है, चार्ल्स मेटकाफ ने भारतीय प्रेस को प्रतिबंधों से मुक्त कर दिया था। ऑप्शन नंबर ए 1835 में, इसलिए चार्ल्स मेटकाफ को भारत में भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भू राजस्व व्यवस्था और भू राजस्व व्यवस्था को लागू करने वाले क्षेत्र, तो इनको सही सुमेलित करना है। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अस्थाई भूमि बंदोबस्त। अस्थाई भूमि बंदोबस्त यह हुआ था उत्तरी कर्नाटक, बंगाल, बिहार और उड़ीसा में। रैयतवाड़ी बंदोबस्त लागू किया गया था महाराष्ट्र, तमिलनाडु, पूर्वी बंगाल, असम तथा कुर्ग इलाका में। महालवाड़ी बंदोबस्त लागू किया गया था आगरा, अवध, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत और संयुक्त प्रांत में, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलग थलग रहने वाले स्वावलंबी गांव के कवच की इस्पात को रेल में भेद दिया तथा इसकी प्राण शक्ति को छीन कर दिया, उपयुक्त कथन निम्न में से किसका है? तो सही उत्तर हो जाएगा option number A, D H Buchanan. D H Buchanan ने यह कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय हस्तशिल्पों की तबाही के बारे में निम्नलिखित कथन किसका है? यह दरिद्रता के समान दरिद्रता वाणिज्य के इतिहास में शायद ही कभी रही है। बुनकरों की हड्डियां भारत के मैदानों को विरंजित कर रही हैं। सही उत्तर option number B, William Bentinck ने यह कथन कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहली कपड़ा मिल अठारह सौ तिरपन में बंबई में किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, कावसजी नाना भाई ने। कावसजी नाना भाई ने बंबई में प्रथम कपड़ा मिल शुरू की गई थी अठारह सौ तिरपन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नील की खेती करने वाले किसानों के उत्पीड़न का सजीव चित्रण किसने अपने नाटक नील दर्पण में किया है? तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, दीनबंधु मित्र ने। दीनबंधु मित्र का पुस्तक है नील दर्पण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्होंने महिला शिक्षा के लिए लड़ाई लड़ी, बाल विवाह की बर्बर प्रथा को सख्ती से चुनौती दी और पूरे बंगाल में लड़कियों के लिए 35 स्कूलों की स्थापना की। उन्होंने कुलीन ब्राह्मण बहुविवाह बहुविवाह की तत्कालिक प्रचलित सामाजिक प्रथा के खिलाफ भी एक दृढ़ लड़ाई लड़ी। निम्नलिखित में से किसे इन उपलब्धियों का श्रेय दिया जाता है? तो सही उत्तर option number B, Ishwarchandra Vidyasagar को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ छियासठ में लंदन में दादा भाई नौरोजी ने स्थापित किया था।
सही उत्तर option number A, East India Association. East India Association की स्थापना दादा भाई नौरोजी ने की थी, अठारह सौ छियासठ में की थी और लंदन में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के समय इसके उद्देश्यों में निम्न में से कौन शामिल नहीं था? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किया गया था तो उस समय उसका उद्देश्य यह नहीं था कि देश को स्वतंत्रता की तरफ धीरे-धीरे अग्रसारित किया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेफ्टी बल्ब का सिद्धांत किसने दिया? सही उत्तर option number A, A O Hume. A O O Hume जिसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी, उसने सेफ्टी बल्ब का सिद्धांत दिया था और कांग्रेस को सेफ्टी बल्ब के रूप में माना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलकत्ता विश्वविद्यालय की पहली महिला स्नातक कादम्बिनी गांगुली ने कांग्रेस के किस अधिवेशन को संबोधित किया था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ अठारह सौ नब्बे में। अठारह सौ नब्बे में इन्होंने कांग्रेस के अधिवेशन को संबोधित किया था और 1890 जो था यह कांग्रेस का छठा अधिवेशन था जिसके अध्यक्ष थे फिरोज शाह मेहता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आंदोलन के किस नेता ने अपने जीवन तथा आय का एक बड़ा हिस्सा इंग्लैंड में रहकर वहां की जनता में भारत की मांगों का प्रचार करने में लगा दिया? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि यह जो ऑप्शन है ये थे दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस की स्थापना के बाद कब प्रथम बार एक व्यापक स्वदेशी कार्यक्रम के अंग के रूप में पूजा तथा महाराष्ट्र के दूसरे शहरों में विदेशी वस्त्रों की खुलेआम होली जलाई गई थी? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, अठारह सौ छियानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डफरिन ने किस वर्ष एक सार्वजनिक भाषण में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर हमला किया तथा उसे जनता के एक बहुत ही सूक्ष्म भाग का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधि बताकर उसकी हंसी उड़ाई थी? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, अठारह सौ सत्तासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीसवीं सदी में महिलाओं की स्थिति के बारे में इनमें से कौन सा सही नहीं है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, विधवा पुनर्विवाह की प्रथा। उन्नीसवीं सदी में विधवा पुनर्विवाह की प्रथा समाप्त हो चुकी थी। अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में ब्रह्म समाज में दूसरी बार फूट पड़ने का कारण क्या था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, इनके द्वारा अपनी अल्प अल्पवयस्क पुत्री का विवाह, अल्पवयस्क पुत्री का विवाह ब्रह्म समाज में दूसरी बार फूट पड़ने का कारण था। केशव चंद्र सेन ने एक विवाह संबंधी नियम बनाया था जिसमें 14 वर्ष से कम उम्र की लड़कियों का विवाह करना निषेध बताया था, किंतु उन्होंने अपनी पुत्री का विवाह जिसकी आयु 14 वर्ष अभी पूरी नहीं हुई थी उसका विवाह कर दिया था, इसलिए उसमें फूट पड़ने का प्रमुख कारण यही था। आर्य समाज की किस योजना ने भारत में सांप्रदायिकता को जन्म दिया?
सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, शुद्धि आंदोलन ने। किसका विचार था कि हमारी अपनी मातृभूमि के लिए दो महान धर्मों हिंदुत्व तथा इस्लाम का संयोग ही एकमात्र आशा है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, स्वामी विवेकानंद। अठारह में स्वामी विवेकानंद ने यह लिखा था कि हमारी अपनी मातृभूमि के लिए दो महान धर्मों हिंदुत्व तथा इस्लाम का संयोग ही एकमात्र आशा है। विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ छियानवे में की थी स्वामी विवेकानंद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा था कि जिस देश में कोयला एवं लौह अयस्क का भंडार हो तथा संचार एवं परिवहन व्यवस्था विकसित हो जाए तो वहां औद्योगिकरण होगा? सही उत्तर option number B, Karl Marx ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थियोसो थियोसोफिकल सोसाइटी का भारत में कार्यालय खोला गया था। यह खोला गया था अठारह सौ छियासी में। अठारह सौ छियासी में मैडम ब्लावत्स्की तथा कर्नल कर्नल अल्काट ने अठारह सौ छियासी में मद्रास के अडियार में थियोसोफिकल सोसाइटी का कार्यालय खोला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी सही है, क्योंकि अखिल भारतीय अस्पृश्यता निवारण संघ की स्थापना की थी महात्मा गांधी ने। अखिल भारतीय दलित वर्ग डॉक्टर अंबेडकर से संबंधित है। Depressed classes mission society B R Shinde से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुहम्मदन लिटरेरी सोसाइटी की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अठारह में कलकत्ता में। मुहम्मदन लिटरेरी सोसाइटी की स्थापना अठारह में कलकत्ता में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसका कथन है कि हम दोनों भारत की हवा में सांस लेते हैं और गंगा जमुना का पवित्र जल पीते हैं, हम दोनों भारत की धरती का अनाज खाकर जीवित रहते हैं? यह कथन है सर सैयद अहमद खां का। यह कथन है सर सैयद अहमद खां का हिंदू और मुसलमान दोनों के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलीगढ़ आंदोलन के नेताओं में शामिल नहीं है। तो सही उत्तर हो जाएगा अलीगढ़ आंदोलन। अलीगढ़ आंदोलन में निम्न इनमें से शामिल नहीं थे सैयद मुश्ताक हुसैन, बाकी ये तीनों अलीगढ़ आंदोलन में शामिल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ इक्यावन में रहमानी मजदायसन सभा रिलीजियस रिफॉर्म एसोसिएशन का आरंभ निम्न में से किसने किया था? सही उत्तर नौरोजी फर्दनजी, दादा भाई नौरोजी, एस एस बंगाली। इन तीनों ने मिलकर, इन तीनों के प्रयास से रिलीजियस रिफॉर्म एसोसिएशन का स्थापना हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना कब की गई थी? तो अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना की गई थी 1932 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और कूट की सहायता से सही उत्तर चुनें।
पहला कथन है, नरमपंथी नरमपंथी ब्रिटिश शासकों के नैतिक सुधार के प्रति आशान्वित थे, सही है। दूसरा है, राष्ट्रवादी लेखक और आंदोलनकारी भारत की आर्थिक दुर्दशा का उत्तरदायी यहाँ की चेतना शून्य जनता को मानते थे, ये गलत है, इसलिए हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि राष्ट्रवादी लेखक और आंदोलनकारी भारत की आर्थिक दुर्दशा का उत्तरदायी यहाँ की चेतना शून्य जनता को नहीं मानते थे, बल्कि चेतना शून्य ब्रिटिश शासकों को मानते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1908 में तिलक को गिरफ्तार कर छह वर्ष के लिए कहाँ रखा गया था? तिलक को गिरफ्तार कर तब रखा गया था मांडले जेल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित महापुरुषों को उनके कृत्यों के सही सुमेलन का पहचान करें। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक गणेश उत्सव और शिवाजी उत्सव के माध्यम से जन जागृति के कारण जेल, ये गलत है, क्योंकि लोकमान्य तिलक को गणेश उत्सव और शिवाजी उत्सव के माध्यम से जन जागरा जन जागृति तो तिलक ने किया था, क्योंकि उन्हें जेल हुई थी अपने भाषणों और लेखों लेखों के माध्यम से जनता को जागृत करने के लिए। नेक्स्ट है, अरविंद घोष बड़ौदा रियासत की नौकरी छोड़ राष्ट्रवादी आंदोलन में सक्रिय हुए थे, सही है। स्वामी विवेकानंद भारतीय जनता को शारीरिक और नैतिक दृष्टि से सशक्त करने के पक्षधर थे, यह भी सही है, इसलिए हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दो और तीन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1906 में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? सही उत्तर आगा खां और नब, नवाब मोहसिन मुल्क ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना का घोषित उद्देश्य क्या था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, कांग्रेस की नीतियों को समाजवादी मोड़ देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक ने अपना प्रसिद्ध नारा स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा किस आंदोलन के दौरान दिया था? सही उत्तर option number A, home rule आंदोलन के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पत्र पत्रिका ने एक विज्ञापन छापा, भारत में विद्रोह फैलाने के लिए बहादुर सिपाहियों की आवश्यकता है, तनख्वाह मौत, इनाम शहादत, पेंशन आज़ादी, लड़ाई का मैदान भारत है। सही उत्तर option number D, Ghadar. Next question है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इतिहास में पहली बार विशेष अधिवेशन का आयोजन हुआ था। यह हुआ था 1918 में। 1918 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विशेष अधिवेशन हुआ था बम्बई में और इसके अध्यक्ष थे हसन इमाम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंपारण सत्याग्रह में गांधी जी के साथ निम्न में से कौन शामिल नहीं थे? सही उत्तर मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू चंपारण सत्याग्रह में गांधी जी के साथ नहीं थे। असहयोग आंदोलन के संदर्भ में किसने कहा, जिस समय जनता का उत्साह अपनी चरम सीमा को छूने वाला था उस समय पीछे हट जाने का आदेश देना राष्ट्रीय अनर्थ से कम नहीं था? सही उत्तर option number A Subhash Chandra Bose ने असहयोग आंदोलन वापस लेने पर गांधी जी के बारे में यह कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौरा चौरी हत्याकांड के बाद गांधी जी को कब गिरफ्तार किया गया था? चौरा चौरी हत्याकांड के बाद से गांधी जी को गिरफ्तार किया गया था 10 मार्च 1922 को, और चौरा चौरी का जो यह हत्याकांड हुआ था ये 5 फरवरी 1922 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपरिवर्तनवादी लोगों में शामिल नहीं थे। सही उत्तर option number D C R Das. C R Das अपरिवर्तनवादी लोगों में शामिल नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर 1922 में किसने कांग्रेस खिलाफ कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी की स्थापना की थी? तो सही उत्तर हो जाएगा option number C, C R Das और मोतीलाल नेहरू दोनों ने मिलकर स्वराज पार्टी की स्थापना की थी 1922 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पश्चात अवध के तल्लुकदारों की नई भूमिका क्या थी? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, वे अंग्रेजों के गहरे मित्र बन गए थे। निम्नलिखित में से ब्रिटिश सरकार की नीतियों के फलस्वरूप भारतीय कृषक वर्ग की निर्धनता का कौन सा प्रमुख कारण था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, ब्रिटिश शासन के अधिकतम काल में कृषक वर्ग पर अधिक भूमि कर लगाया गया था और किसानों के निर्धनता का प्रमुख कारण यही था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 17 दिसंबर 1928 को किसने ब्रिटिश पुलिस अधिकारी सैंडर्स को गोलियों से भून दिया था? सही उत्तर option number D, Bhagat Singh, Sukhdev और राजगुरु तीनों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के संदर्भ में किस पत्र ने लिखा कि असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन के एक युग का नाम ही हो गया? सही उत्तर option number A Louis Fischer ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसानों को केवल विदेशी शासन ही नहीं बल्कि जमींदारों और पूंजीपतियों के जुए से भी स्वयं को मुक्त कराना होगा, उपयुक्त कथन निम्न में से किसका है? तो यह सही उत्तर है भगत सिंह का कहा हुआ कथन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शिवाजी के विषय में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शिवाजी ने अपने पीछे एक अस्थायी साम्राज्य छोड़ा, ये कथन सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रानी गौंडालियू किस राज्य से संबंधित थी? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, रानी गौंडालियू नागालैंड से संबंधित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1933 में गांधी जी के बारे में किसने कहा था एक राजनीतिक नेता के रूप में महात्मा जी असफल रहे? सही उत्तर option number A Vitthal Bhai Patel, ये सरदार पटेल के भाई थे। निम्नलिखित में से किस युग में ने प्रथम बार पाकिस्तान का विचार दिया था? सही उत्तर option number C, Mohammad Ali Jinnah और चौधरी रहमत अली ने सबसे पहले पाकिस्तान का विचार दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांग्रेस के किस अधिवेशन में यह प्रस्ताव पास किया गया कि जनता के शोषण को समाप्त करने के लिए राजनीतिक स्वाधीनता में लाखों लाख भूखे लोगों की वास्तविक आर्थिक स्वाधीनता भी सम्मिलित होनी चाहिए? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ इकतीस कराची अधिवेशन। उन्नीस सौ इकतीस के कराची अधिवेशन में कहा गया था, जनता के शोषण को समाप्त करने के लिए राजनीतिक स्वाधीनता में लाखों लाख भूखे लोगों की वास्तविक आर्थिक स्वाधीनता भी सम्मिलित होनी चाहिए थी। तब कांग्रेस के अध्यक्ष सरदार पटेल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, विभिन्न राजवाड़ों में राजनीतिक गतिविधियों के तालमेल के लिए All India States People's Conference की स्थापना कब की गई थी? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ सत्ताईस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस के दौरान धार्मिक कट्टरता तथा सांप्रदायिकता की लहर में अनेक मुसलमान बह गए, मगर कुछ दूसरे मुसलमान सांप्रदायिकता के सामने चट्टान की तरह खड़े रहे, इनमें से शामिल है। तो सही उत्तर हो जाएगा ये सभी, यूसुफ मेहर अली, एस ए बरेलवी, मोहम्मद हबीब और कुंवर मोहम्मद अशरफ, ये सभी शामिल थे, इसलिए सही उत्तर option number D. Next question है, यह आंदोलन पूरे राष्ट्रीय नेतृत्व के प्रयासों के कारण था, न कि आंदोलन के किसी एक भाग के। आरंभ में इसके प्रमुखतम नेता नरमपंथी थे, किंतु बाद में इसका नेतृत्व क्रांतिकारी राष्ट्रवादियों ने संभाल लिया। यह कथन किस आंदोलन को संदर्भित करता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, स्वदेशी आंदोलन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान क्रांतिकारियों ने कहां पर समानांतर सरकारें बनाई थी? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी जगहों पर, यानी कि पूर्वी उत्तर प्रदेश के बलिया जिले में, बंगाल के मिदनापुर में और बम्बई के सतारा में क्रांतिकारी आंदोलनकारियों ने समानांतर सरकारें बना ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने कब घोषणा की कि ब्रिटेन जून उन्नीस सौ अड़तालीस तक भारत का शासन छोड़ देंगे? सही ऑप्शन नंबर ए, बीस फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के स्वाधीन होने की घोषणा कब की गई? सही उत्तर तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। भारत में शामिल होने के लिए किस रियासत में जनमत संग्रह कराया गया था? सही उत्तर जूनागढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होने के बाद भारत सरकार ने आज़ाद हिंद फौज के किन अधिकारियों पर मुकदमा चलाया था? जनरल शाहनवाज सही है, जनरल गुरदयाल सिंह सही है, जनरल प्रेम सहगल सही है, इसलिए हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
भारत की स्वाधीनता के लिए सैनिक अभियान चलाने के उद्देश्य से सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की। इनमें उनकी सहायता एक पुराने क्रांतिकारी ने की थी। उस क्रांतिकारी का नाम था रास बिहारी बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत सत्याग्रह करने वाले पहले सत्याग्रही विनोबा भावे थे। इन्हें प्रथम सत्याग्रही चुनने के पीछे कारण था कि ये विनोबा भावे गांधी जी की खूब सेवा सत्कार किया करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग ने किस वर्ष यह प्रस्ताव पारित किया कि स्वाधीनता के बाद देश के दो भाग कर दिए जाएं और पाकिस्तान नामक एक नया अलग राज्य बनाया जाए? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी 1940 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में जब जापान ने चीन पर हमला किया तो कांग्रेस ने एक प्रस्ताव के द्वारा भारतीय जनता से आग्रह किया कि चीन के प्रति अपनी सहानुभूति जताने के लिए जापानी वस्तुओं के प्रयोग से बचें। कांग्रेस ने किस वर्ष डॉक्टर एम अटल के नेतृत्व में डॉक्टरों का एक दल भी चीनी सेनाओं के साथ काम करने के लिए भेजा था? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ अड़तीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में कांग्रेस को जबरदस्त सफलता मिली। गांधी जी इस चुनाव के दौरान कितने चुनावी सभा को संबोधित किए थे? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, एक भी चुनावी सभा को संबोधित नहीं किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस आंदोलन के दौरान खान अब्दुल गफ्फार खान ने खुदाई खिदमतगार की स्थापना की थी? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान खान अब्दुल गफ्फार खान ने खुदाई खिदमतगार की स्थापना की थी। इन्हें सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास में पहली बार किस वर्ष वार्षिक अधिवेशन आयोजित नहीं हुआ था? तो सही उत्तर उन्नीस सौ तीस में। उन्नीस सौ तीस में आयोजन, उन्नीस सौ तीस में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन नहीं आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अहमदाबाद में मिल, अहमदाबाद में मिल मालिक व मजदूरों के बीच संघर्ष हुआ। मिल मालिक कितने प्रतिशत मजदूरी बढ़ाने पर सहमत हो गए थे? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए पैंतीस प्रतिशत। किस आंदोलन के दौरान सरदार पटेल गांधी जी के साथ थे? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी खेड़ा आंदोलन के दौरान। गांधी जी ने किस आंदोलन को हिंदुओं और मुसलमानों में एकता स्थापित करने का ऐसा अवसर कहा जो कि अगले सौ वर्षों तक नहीं मिलेगा? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी खिलाफत आंदोलन के बारे में गांधी जी ने ऐसा कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस के इतिहास में दूसरी बार विशेष अधिवेशन सितंबर उन्नीस सौ बीस में कहाँ आयोजित किया गया था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए कलकत्ता में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, साप्ताहिक पत्र यंग इंडिया व न्यू इंडिया किससे संबंधित है? तो सही उत्तर हो जाएगा option number B Young India Mahatma Gandhi से संबंधित है, जबकि न्यू इंडिया एनी बेसेंट से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक से संबंधित कथनों पर विचार करें और निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन को चुनें। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इन्होंने 1890 में गणपति उत्सव और शिवाजी उत्सव का आरंभ किया किया था। ये गलत है क्योंकि इन्होंने 1890 बल्कि अठारह सौ तिरानवे में गणपति उत्सव और शिवाजी उत्सव प्रारंभ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी को किसने समझाया कि वे अपने आंदोलनों को पुरुषों तक ही सीमित न रखें बल्कि महिलाओं तक विस्तारित करें? सही उत्तर ऑप्शन नंबर से कमला देवी चट्टोपाध्याय। कमला देवी चट्टोपाध्याय ने गांधी जी को यह सुझाव दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रांतिकारी आंदोलन के प्रथम चरण में अंग्रेजों द्वारा इस आंदोलन को निर्ममता के साथ कुचलने का प्रयास किया गया। इसी क्रम में किन क्रांतिकारियों ने सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लिया था? सही उत्तर option number C, Bipin Chandra Pal और अरविंद घोष, दोनों ने सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1905 के बाद अनेक समाचार पत्र क्रांतिकारी आतंकवाद की पैरवी करने लगे, इनमें से प्रमुख हैं। तो सही उत्तर हो जाएगा संध्या, युगांतर और काल, तीनों ने क्रांतिकारियों की पैरवी की थी, यानी कि क्रांतिकारियों के समर्थन में लिखा करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दोनों गुट उदारवादी और नरमपंथी में अध्यक्ष पद को लेकर 1906 में तानातानी हुई थी। अंत में अध्यक्ष पद के लिए किसे चुना गया था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, दादा भाई नौरोजी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड कर्जन ने 1905 में बंगाल विभाजन किया, किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर बंगाल विभाजन को 1911 में रद्द करने की घोषणा की गई थी? सही उत्तर option number B, Arun Arundale समिति के सिफारिश पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत कायरतापूर्वक असहाय होकर अपने सम्मान का अपहरण होते देखता रहे, इसके बजाय मैं उसे अपने सम्मान की रक्षा के लिए हथियार उठा उठाते देखना अधिक पसंद करूंगा। हिंसा को कायरता से अधिक स्वीकार्य समझ, समझता था। यह कथन निम्न में से किसका है? तो सही उत्तर हो जाएगा option number D, Mahatma Gandhi का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित आंदोलनों को उसके परिणाम से सही सुमेलित करें। आंदोलन है अहमदाबाद मजदूर हड़ताल। अहमदाबाद मजदूर हड़ताल, इसमें मजदूरी में 35% की वृद्धि की गई थी। चंपारण सत्याग्रह 25% मुआवजा मिला था किसानों को, नीलहे किसानों को। खेड़ा आंदोलन, गरीब किसानों से लगान वसूली पर रोक लगी थी। बारदोली आंदोलन, लगान वृद्धि में 6.03% की कमी की गई थी। इसलिए हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दो एक उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि सही उत्तर हो जाएगा एक दो तीन चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह की क्रांति में बंबई, कलकत्ता तथा मद्रास के बड़े व्यापारियों ने अंग्रेजों का साथ दिया, क्योंकि व्यापारियों को अधिकांश मुनाफा अंग्रेज व्यापारियों के साथ होने वाले विदेशी व्यापार तथा आर्थिक संबंधों थे संबंधों से होता था। इसलिए हमारा सही उत्तर option number D. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? भारतीय राज और सहायक गठबंधन। हैदराबाद हैदराबाद सत्रह सौ निन्यानवे नहीं होगा क्योंकि हैदराबाद होगा सत्रह सौ अंठानवे में सहायक गठबंधन में शामिल हुआ था। मैसूर, मैसूर सत्रह सौ अंठानवे नहीं बल्कि सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था। फिर आया अवध, अवध को अठारह सौ एक, अवध को अठारह सौ एक में वेलेजली ने सहायक संधि के अधीन आने के लिए मजबूर किया था। होलकर सहायक संधि को स्वीकार नहीं किए थे, ये भी गलत है क्योंकि होलकरों ने सहायक संधि स्वीकार कर ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस गठबंधन ने काउंसिल के चुनाव में शामिल होने के अतिरिक्त कांग्रेस के सभी कार्यक्रमों को स्वीकार कर लिया था? सही उत्तर है option number C, Swaraj party ने। उन्नीस सौ उनतीस के शारदा एक्ट का प्रमुख प्रावधान क्या था? सही उत्तर है, इसने लड़कियों व लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु निर्धारित कर दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन सिविल सर्विसेज में सफल होने वाले प्रथम भारतीय निम्नलिखित में से कौन थे? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अठारह में सत्येंद्र नाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन अठारह सौ तिरानवे में कौन सी घटना नहीं हुई? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अठारह सौ तिरानवे में सर सैयद अहमद खां की मृत्यु हुई थी। ये ऑप्शन गलत है क्योंकि सर सैयद अहमद खां की मृत्यु अठारह सौ तिरानवे में नहीं बल्कि अठारह सौ अंठानवे में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीतिक दृष्टि से कांग्रेस के अंदर वामपंथ के पोषक निम्नलिखित में से कौन थे? तो सही उत्तर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू, इसलिए हमारा सही उत्तर option number D. Next question है, डेविड हेयर से संबंधित असत्य कथन का चयन करें। डेविड हेयर आयरलैंड के निवासी थे, ये गलत कथन है, इसलिए हमारा सही उत्तर यही हो, यही होगा। डेविड हेयर आयरलैंड नहीं बल्कि स्कॉटलैंड, स्कॉटलैंड के निवासी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनजातीय आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। जनजातीय विद्रोह मूलतः जमींदारों और अंग्रेजों के विरुद्ध था। जनजातीय विद्रोह मूलतः जमींदारों और अंग्रेजों के विरुद्ध था, ये सही है। जनजातीय आंदोलन स्वभाव से अहिंसक था, ये गलत है क्योंकि जनजातीय आंदोलन अहिंसक नहीं था बल्कि यह हिंसक था। कांग्रेस द्वारा अधिरोपित नियम जनजातीय भावना के विरुद्ध थे। अंग्रेजों द्वारा अधिरोपित नियम जनजातीय भावना के विरुद्ध थे, सही है। अंग्रेजी नियमों ने जनजातियों के सामाजिक संगठनों को छिन्न भिन्न कर दिया था, यह भी सही है। क्वेश्चन कहता है कूट की सहायता से असत्य कथन चुने, तो असत्य कथन हमारा ऑप्शन नंबर दो होगा, इसलिए सही उत्तर option number D. Next question है, रविंद्रनाथ टैगोर ने बंगाल विभाजन 16 अक्टूबर 1905 मनाने का सुझाव दिया था। यह रक्षाबंधन दिवस के रूप में मनाने का सुझाव दिया था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए, इनके घटित होने का सही कालानुक्रम क्या है? स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी 1923 में। जालियांवाला बाग हत्याकांड, जालियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में। कांग्रेस लीग समझौता हुआ था 1916 में और चौरा चौरी की घटना हुई थी 1922 में। इस आधार पर हमारा सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? तो सही उत्तर हो जाएगा, हमारे देश की उच्च जातियों में पहला कानूनी हिंदू विधवा पुनर्विवाह कलकत्ता में 7 दिसंबर अठारह को विद्यासागर की प्रेरणा से और उनकी देखरेख में हुआ था। सही उत्तर हो जाएगा option number D. Next question है, वर्ष 1850 में किसने विधवा विवाह समाज की स्थापना की थी? सही उत्तर option number A, Vishnu Shastri Pandit ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन का चयन करें। फकीर विद्रोह मुद्रा मूलतः धार्मिक विद्रोह था, सही है। गोमधर कुंवर के नेतृत्व में असम क्षेत्र में अहोम विद्रोह हुआ था, सही है। पागलपंथी विद्रोह का नेतृत्वकर्ता मजमून शाह था, सही है। सन्यासी विद्रोह समाप्त करने का श्रेय वारेन हेस्टिंग्स को दिया था, दिया गया, दिया जाता है, ये भी सही है, इसलिए हमारा ये चारों ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड वेलेजली ने सन 1800 में नागरिक सेवा में आने वाले लोगों के प्रशिक्षण के लिए कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज खोला। बाद में किस वर्ष से यह प्रशिक्षण की व्यवस्था कलकत्ता के कॉलेज की जगह इंग्लैंड में हेलीबरी के अपने ईस्ट इंडिया कॉलेज में प्रशिक्षण का काम आरंभ कर दिया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1806 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन का चयन करना है।
तो सही उत्तर है लॉर्ड मैकाले ने अलाउद्दीन खिलजी के समय प्रचलित न्याय प्रणाली का समर्थन किया था। ये ऑप्शन गलत है, बाकी सभी सही है। सरकार ने 1833 में मैकाले के नेतृत्व में भारतीय कानूनों को संहिताबद्ध करने के लिए एक विधि आयोग नियुक्त किया था, सही है। इनके <coughs> परिश्रम के फलस्वरूप भारतीय दंड संहिता पश्चिमी देशों से लाई गई थी, सही है। अब सारे देश में एक ही प्रकार के कानून लागू हो गए थे, ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आंदोलन में गिरफ्तार होने के बाद गांधी जी के संदर्भ में जस्टिस सी एन श्रमफील्ड ने सजा सुनाते समय एक महत्वपूर्ण भाषण दिया था? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, असहयोग आंदोलन के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक का सूची दो से सही मिलान करना है। अठारह सौ अंठावन का भारत सरकार अधिनियम लॉर्ड कैनिंग के समय में आया था। 1809 का भारत परिषद अधिनियम लॉर्ड मिंटो के समय में आया था। 1919 का भारत सरकार अधिनियम ये आया था लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय में, और 1935 का भारत सरकार अधिनियम आया था लिनलिथगो के समय में। इसलिए हमारा सही उत्तर हो जाएगा option number B. Next question है, व्यक्तिगत सत्याग्रह महात्मा गांधी ने आरंभ किया था। सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, अगस्त प्रस्ताव के ठीक बाद। अगस्त प्रस्ताव के ठीक बाद अगस्त प्रस्ताव हुआ था 8 अगस्त 1940 को अगस्त प्रस्ताव हुआ था, और व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू हुआ था 17 अक्टूबर 1940 को। व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू हुआ था 17 अक्टूबर 1940 को, इसलिए यह अगस्त प्रस्ताव के ठीक बाद हुआ था। पहला ऑप्शन है वर्ष 1940 के ठीक मध्य में। 1940 के ठीक मध्य में नहीं बल्कि 1940 के आधा के बाद शुरू हुआ था। 1940 के पूर्वार्ध में, पूर्वार्ध मतलब कि आधा के पहले, आधा के पहले नहीं हुआ था, आधा के बाद हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी से संबंधित असत्य कथन का चयन करें। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इस कंपनी ने सोलह सौ उनहत्तर में अपनी पहली फैक्ट्री की स्थापना सूरत में की थी। सोलह सौ उनहत्तर में नहीं बल्कि सोलह सौ अड़सठ में पहली फैक्ट्री की स्थापना सूरत में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 18वीं सदी के संबंधित असत्य कथन का चयन करें। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नागौर के शेख शाहुल हमीद के पवित्र स्थान की मदद अजमेर के राजा किया करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं किसी अन्य महान जनसंख्या का उदाहरण नहीं जानता जिसने समाज परिस्थितियों में उथल पुथल और निरंकुश शासन के इस तरह के काल में इतने सद्गुणों और खूबियों को संजोए रखा हो जो यहाँ के अधिकांश देशवासियों में पाई जाती है। उपयुक्त कथन निम्नलिखित में से किसका है? सही उत्तर जॉन मैलकम का है।
यह कथन जॉन मैलकम का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैदर अली ने 1755 में किस स्थान पर एक आधुनिक शस्त्रागार का स्थापना किया था? तो सही उत्तर हो जाएगा डिंडीगुल में। टीपू के राज्य के किसानों को संरक्षण मिलता था तथा उनको श्रम के लिए प्रोत्साहित और पुरस्कृत किया जाता था। उपयुक्त कथन निम्नलिखित में से किसका है? सही उत्तर हो जाएगा option number B, John Shore का, sir John Shore. Next question है, रंजीत सिंह से संबंधित असत्य कथन का चयन करें। इनकी फौज एशिया की सबसे अच्छी फौज थी, ये गलत है क्योंकि इनकी फौज, रंजीत सिंह की फौज एशिया की सबसे अच्छी फौज नहीं थी, तब यह दूसरी सबसे अच्छी फौज थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके बारे में कहा जाता है कि अपने सिंहासन से उतरकर मुसलमान फकीरों के पैर की धूल अपनी लंबी सफ़ेद दाढ़ी से झाड़ता था? इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C, Ranjit Singh. Next question है, कांग्रेस के अपने लखनऊ अधिवेशन में, कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल को स्वीकार कर लिया गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत के तृतीय युद्ध के बाद पेशवा कौन बना? सही उत्तर option number B, Madhav Rao. Panipat के तृतीय युद्ध के बाद माधवराव पेशवा बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस युद्ध के बारे में कहा जाता है कि इस युद्ध ने यह फैसला नहीं किया कि भारत पर राज कौन करेगा, बल्कि यह तय कर दिया कि भारत का राजा कौन नहीं होगा? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, पानीपत का तृतीय युद्ध।